Hello everyone, मेरा नाम है Dr.K.S.Chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Brain Abscess के बारे में और Brain Abscess और ब्रेन ट्यूमर में क्या फ़र्क होता है ये भी हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ Brain Abscess क्यों होता है, इसके कारण लक्षण क्या होते हैं, इसको किस तरह से डायग्नोज करते हैं, उसकी ट्रीटमेंट क्या होती है, इन सब बातों के बारे में भी आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। किसी भी व्यक्ति में अगर सर को कोई चोट लगती है किसी एक्सीडेंट में, इसके साथ साथ उस पेशेंट के बॉडी में कोई इन्फेक्शन है और वो ब्लड स्ट्रीम के थ्रू उसके ब्रेन तक पहुँच जाता है, तो इस ट्रॉमा और इन्फेक्शन के रिस्पॉन्स में उस पेशेंट के ब्रेन के अंदर कुछ चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से उस पेशेंट के ब्रेन में पस कलेक्शन बन जाता है और उसकी वजह से स्वेलिंग आती है। इसी को हम Brain Abscess ऐसे कहते हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे कि Brain Abscess किस वजह से हो सकता है इसके बारे में। किसी भी पेशेंट के बॉडी में बहुत ज़्यादा लंबे समय से कोई भी बैक्टीरियल या फिर फंगल इन्फेक्शन होना ये एक महत्वपूर्ण कारण होता है उस पेशेंट में Brain Abscess बनने का। इसी के साथ साथ अगर किसी पेशेंट में कोई हेड ट्रॉमा हुआ है, मतलब सर के ऊपर कोई गहरी चोट लगी है, तो इस कारण भी उस पेशेंट में Brain Abscess हो सकता है। अगर हम इसमें इन्फेक्शन की बात करें तो इन्फेक्शन उस पेशेंट के बॉडी से उस पेशेंट के ब्रेन तक तीन चीज़ों के थ्रू या फिर तीन कारणों के थ्रू जा सकता है। इसके अंदर सबसे पहले तो ब्लड स्ट्रीम के थ्रू वो बैक्टीरिया ब्रेन तक ट्रैवल करके ब्रेन में जा करके वहाँ पे इन्फेक्शन पैदा कर सकते हैं। इसके बाद कुछ ऐसे भी बैक्टीरिया या फिर इन्फेक्शन पैदा करने वाले ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं जो कि नियर बाय ऑर्गन से ब्रेन तक जाते हैं। जैसे कि अगर किसी पेशेंट को कोई ईयर इन्फेक्शन है, मतलब कान में इन्फेक्शन है, तो भी उस पेशेंट को कान का इन्फेक्शन ब्रेन तक पहुंचने में ज़्यादा समय नहीं लगता और इस तरह का कान में होने वाला इन्फेक्शन भी उस पेशेंट के ब्रेन तक पहुंच सकता है। तो इस तरह से बॉडी के एक पार्ट में होने वाला इन्फेक्शन ब्लड स्ट्रीम के थ्रू ब्रेन तक पहुंच जाना या फिर सर के ऊपर कोई गहरी चोट लगना, ये प्रमुख कारण है जिनकी वजह से किसी भी व्यक्ति में Brain Abscess हो सकता है। तो इसके बाद हम बात करेंगे Brain Abscess के लक्षणों या फिर सिम्टम्स के बारे में। तो Brain Abscess की वजह से उस पेशेंट में काफ़ी ज़्यादा सर दर्द होता है। सर दर्द के साथ साथ उस पेशेंट में चक्कर आना, वोमिटिंग होना या फिर वोमिटिंग सेंसेशन होना, बुखार आना, कन्फ्यूजन होना या फिर ड्रॉजीनेस फील होना, ये कुछ लक्षण हैं जो कि उस पेशेंट में Brain Abscess की वजह से हो सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Brain Abscess के कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। तो Brain Abscess की वजह से उस पेशेंट में जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उनकी अगर हम बात करें तो Brain Abscess की वजह से उस पेशेंट में मसल वीकनेस हो सकती है, बॉडी के एक साइड में पैरालिसिस हो सकता है, बात करने में प्रॉब्लम हो सकती है, इसके साथ साथ नेक स्टिफनेस हो सकती है, मतलब गर्दन जकड़ जाना जिसको हम बोलते हैं, इस तरह के लक्षण भी हो सकते हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे Brain Abscess के डायग्नोसिस के बारे में। तो Brain Abscess को डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले तो हम उस पेशेंट को ठीक से फिजिकली एग्जामिन करना है, उसके साइंस और सिम्टम्स को ठीक से देखना है। इसके बाद हम कुछ ब्लड टेस्ट कर सकते हैं जिसके अंदर सीबीसी कर सकते हैं। सीबीसी करने के साथ साथ हम प्रॉपर डायग्नोसिस के लिए उस पेशेंट में CT scan of the brain या फिर M I M R I scan of the whole brain with EEG कर सकते हैं। इसी के साथ साथ सीटी स्कैन गाइडेड एस्पिरेशन भी कर सकते हैं। तो ये कुछ डायग्नोस्टिक टेक्निक्स है जिनको इस्तेमाल करके हम उस पेशेंट में Brain Abscess को डायग्नोस कर सकते हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे Brain Abscess के ट्रीटमेंट के बारे में। तो ट्रीटमेंट के अंदर उस पेशेंट को उस पेशेंट की सर्जरी की जाती है। सर्जरी के बाद उस पेशेंट को कुछ मेडिकेशंस भी दिए जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं सर्जरी के बारे में। अगर किसी पेशेंट में ब्रेन एब्सेस की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, उस पेशेंट में कॉम्प्लिकेशंस बन रहे हैं या फिर बन चुके हैं, इसके साथ साथ उस पेशेंट में वो ब्रेन एब्सेस मेडिकेशंस को ठीक से रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, तो फिर उस पेशेंट में सर्जरी करनी पड़ती है। सर्जरी की अगर हम बात करें तो सर्जरी करने के लिए सबसे पहले तो उस पेशेंट में उस पेशेंट के सर के ऊपर जो बाल होते हैं उन बालों को शेविंग करके निकाला जाता है। शेव करने शेव करके बालों को निकालने के बाद स्कल के एब्सेस वाले पार्ट के ऊपर जो बोन होता है उसका एक पीस निकाला जाता है, वो बोन पीस निकाला जाता है। उसके बाद जो ब्रेन एब्सेस अंदर बना हुआ होता है ब्रेन में, उस ब्रेन एब्सेस को या तो ड्रेन किया जाता है या फिर सीटी स्कैन के मदद से, सीटी स्कैन के गाइड से रिमूव किया जाता है। इसके बाद उस बोन के पीस को रिप्लेस किया जाता है और स्किन को सिचर किया जाता है। ये तो हुआ सर्जिकल ऑप्शन। इसके बाद हम बात करेंगे मेडिकेशंस के बारे में। मेडिकेशंस की अगर हम बात करें तो उस पेशेंट में ब्रेन की सर्जरी करने के बाद या फिर ब्रेन एब्सेस की सर्जरी करने के बाद शॉर्ट टर्म कोर्स दिया जाता है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स उस पेशेंट में इसलिए दिए जाते हैं ताकि उस पेशेंट के ब्रेन में इंट्राक्रैनियल प्रेशर ना बढ़े और स्वेलिंग ना आए, या फिर स्वेलिंग की वजह से इंट्राक्रैनियल प्रेशर ना बढ़े, इसके लिए तो शॉर्ट टर्म कॉर्टिकोस्टेरॉइड के कोर्स के देने के साथ साथ उस पेशेंट को सिम्टोमेटिक और सपोर्टिव थेरेपी भी दी जाती है। इस तरह के बहुत से पेशेंट में एंटी कन्वल्जेंट के मेडिकेशन, मतलब कन्वर्जेंस को अवॉइड करने के लिए जो मेडिकेशन दिए जाते हैं वो भी कुछ समय तक दिए जाते हैं। बाद में वो वो मेडिकेशंस धीरे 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 करके मतलब टेपर करके कम भी किए जा सकते हैं और बाद में बंद भी किए जा सकते हैं। अगर हम बात करें ब्रेन अब्सेस और ब्रेन ट्यूमर के बीच में जो डिफरेंस है उसके बारे में, तो ब्रेन ट्यूमर देखिए एक तरह की गांठ होती है और ये ब्रेन एब्सेस जो है ये एक तरह का पस का कलेक्शन होता है। तो दोनों में फ़र्क है। ब्रेन ट्यूमर इन्फेक्शन की वजह से नहीं होता, लेकिन ब्रेन एब्सेस इन्फेक्शन की वजह से या फिर ट्रॉमा की वजह से होता है। एक कारण ब्रेन ट्यूमर के लिए लागू नहीं होते। और अगर आप लाइन ऑफ ट्रीटमेंट की बात करोगे तो, तो इन दोनों के लाइन ऑफ ट्रीटमेंट भी एक दूसरे से बिल्कुल अलग है। तो आज हमने इस वीडियो में शॉर्ट में बात की ब्रेन एब्सेस के बारे में। अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। और अगर आपको इस वीडियो से कोई नॉलेज मिली है, इस वीडियो को एक लाइक करें और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाते जाते सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching this video till the end. Thank you very much.